दोस्तों आपके सामने एक सीन है इस सीन में एक गलती है दोस्तों क्या आप इस सीन को देखकर बता सकते हैं कि इसमें क्या गलती है दोस्तों आंसर जानने से पहले अपना आंसर हमें कमेंट करके बताइए इसका आंसर देने के लिए आपको मिलते हैं 10 सेकिंड दोस्तों क्या आप इस सीन में एक गल्ती को ढून पाए दोस्तों इस सीन में आप देखेंगे कि दिवार पे एक डिजिटल घड़ी है जो कि 10 बच के 60 मिनट का समय दिखा रही है 10 बच के 60 मिनट नहीं होते हैं 10 बच के 69 मिनट के बाद में 11 बचती है दोस्तों आगे बढ़ते हैं आज की अगली पहली है एक दिन एक चोर म्यूजियम से एक नायाब हीरा चुरा के घोड़े पे भागने लगता है पुलिस उस चोर का पीछा करती है लेकिन चोर भागता घोड़े के अस्तबल में जाके पहुशता है जहां पे पहले से ही घोड़े मौजूद होते हैं चोर पुलिस से बचने के लिए उस घोड़े को वहीं पर ही बान देता है और हीरा घोड़े में छुपा देता है और घोड़े को पैचानने के लिए उसके उपर 420 नमबर जाता है ताकि पुलिस से बच सके दूसरे दिन वो चोर हीरा लेने के लिए जब वापस आता है तो देखता है कि वहाँ पर 420 नंबर वाले चार घोड़े हैं जो कि एक जैसे हैं उस चोर को समझ में नहीं आता है कि मेरा वाला घोड़ा कौन सा है जिसमें हीरा है दोस्तों क्या आप पता कर पाए कि इन चारों में से वो कौन सा घोड़ा है जिसमें हीरा है दोस्तों आंसर जानने से पहले अपना आंसर हमें कमेंट करके बताईए इसका आंसर देने के लिए आपको मिलते हैं 10 सकिंड दोस्तों क्या आप पता कर पाए कि इन चारो घोडों में से वो घोडा कौन सा है जिस पे इस चोड ने हीरा रखा था दोस्तों इन चारो घोडों में से पहले नमबर वाला घोडा है जिसमें इस चोड ने हीरा रखा था दोस्तों चारो घोडों को वो चोड गोड से देखता है तो उससे याद आता है कि जिस घोड़े को लेकर मैं यहाँ पे आया था उस घोड़े की स्किन पर थोड़ा काले कलर का निशान है और इन चारों घोड़ों में से वो पहले नमबर वाला घोड़ा है जिसकी स्किन पर काले कलर का थोड़ा निशान है इसका मतलब है कि इन चारों में से वो पहले नंबर वाला घोड़ा है जिसमें हीरा है दोस्तों आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताईए आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो उससे लाइक, शेयर, कमेंट करें और सब्सक्राइब भी करें थैंक यू